Hello Students, तो जैसा कि मैंने अपना पिछला वीडियो में आपको मैंने बताया था कि पूरे tense के बारे में समझाया था, तो आज से मैं present Indefinite के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए, पहले तो हमें present Indefinite का पहचान समझना जरूरी होता है। किसी भी tense का पहचान सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है उसका। तो present Indefinite का पहचान क्या होता है? यदि किसी भी सेंटेंस के अंत में, किसी भी वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते हैं, ता हूँ आदि जब रहे तो हम समझ जाते हैं कि यह tense है, यह सेंटेंस present Indefinite tense है। ओके, आप पहचान को हमेशा याद रखना, पहचान आपको कभी भी भूलना नहीं होगा। अब देखिए, present Indefinite में जब इसको हम बनाते हैं, इसका मेथड जानते हैं कि how to translate Hindi to English, तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा, पर्सन पर ध्यान देना होगा, नंबर पर ध्यान देना होगा। नंबर जैसे हम सिंगुलर नंबर, प्लूरल नंबर कहते हैं, और पर्सन जैसा कि आप जानते हैं थ्री टाइप्स पर्सन्स होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। तो आपको नंबर और पर्सन दोनों को हमेशा दिमाग में रखना होगा और पहचान, बस आपको फर्स्ट यही ध्यान देना है कि ये जो सेंटेंस है किस tense का है, तो हम उस tense का पहचान कैसे करते हैं, तो उसके यही पहचान हमें काम आता है कि मान लीजिए मैं विद्यालय जाता हूँ, ता हूँ आ रहा है ना, तो हम समझ जाएंगे कि ये present Indefinite है। वह खाना पकाती है, लास्ट में क्या आता है, ती है, तो ये क्या पहचान है कि कौन सा tense है, तो present Indefinite tense है। ठीक है, तो मैं फिर से आपको पहचान बता दूं, यदि किसी भी वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते हैं, ता हूँ आदि रहता है, उसे हम present Indefinite tense कहते हैं। तो आइए अब हम पढ़ते हैं present Indefinite tense के बारे में, कैसे हम किसी हिंदी वाक्य को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। ओके, देखिए present Indefinite, present Indefinite किसी भी tense को हम मेनली तीन पार्ट में बांटते हैं। पहला सेंटेंस क्या होता है, अफर्मेटिव, दूसरा निगेटिव और तीसरा इंट्रोगेटिव। इंट्रोगेटिव में दो प्रकार के इंट्रोगेटिव होते हैं। एक तो इंट्रोगेटिव यस नो इंट्रोगेटिव होता है जो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होता है, जो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होता है वैसे इंट्रोगेटिव को हम यस नो इंट्रोगेटिव कहते हैं। और दूसरा इंट्रोगेटिव डब्ल्यू एच क्वेश्चन, जो क्वेश्चन वर्ड से शुरू होता है। दोनों लगभग एक ही है, बस नाम का है। मैं अभी आपको समझाऊंगा, बिल्कुल आपको मैं स्पष्ट कर दूंगा कि यस नो इंट्रोगेटिव और डब्ल्यू एच क्वेश्चन में क्या अंतर है। ओके, तो देखिए पहले हम अफर्मेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ते हैं। आइए, अफर्मेटिव सेंटेंस को मैं आपको स्ट्रक्चर से मैं समझाऊंगा। एक प्रकार से समझिए कि ये ट्रांसलेशन का फार्मूला है। ओके, बस आप फार्मूला को दिमाग में रखेंगे और आपका कोई भी tense में किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं रह जाता है। देखिए, present Indefinite का अफर्मेटिव में स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब का first form plus S E S, ये एस ई एस जो है ये वर्ब में लगाया जाता है, प्लस ऑब्जेक्ट। क्लियर है? अब देखिए, मान लीजिए यहां पर मैं एक सेंटेंस आपको समझा रहा हूं। यहां दिया है ही प्लेज क्रिकेट, वह क्रिकेट खेलता है। शी राइट्स अ लेटर, वह पत्र लिखती है। वी गो टू स्कूल, हम विद्यालय जाते हैं। अब आप यहां पहले देख लीजिए, यहां प्ले में एस लगा है, राइट के साथ यहां एस लगा है, और यहाँ गो भी मेन वर्ब है, लेकिन यहाँ पर कोई एस या एस का प्रयोग नहीं किया गया है। तो आखिर ऐसा क्यों? क्लियर है? देखिए, इसका एक ही चीज में आपको समझना है कि यदि इस वाक्य का, इस सेंटेंस का या किसी सेंटेंस का present Indefinite में किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट, जिसको हिंदी में हम कर्ता कहते हैं, ही सी इट या कोई नाम हो, कोई एक नाम, या आप ऐसे समझ लीजिए कि यदि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर में है, यानी हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर नंबर में है, तो उसके साथ वर्ब में हम एस या एस लगाते हैं, लेकिन प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर्ब में हम एस या एस नहीं लगाते हैं। यही चीज आप यहां देखिए, ही प्लेज क्रिकेट, ही सिंगुलर है इसलिए प्ले में एस लगा है। तो देखिए सब्जेक्ट क्या है, ही, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म क्या है, प्ले, लेकिन सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है इसलिए प्ले में एस को लगाया गया है। उसके बाद में ऑब्जेक्ट क्या है, क्रिकेट, हो गया सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, क्लियर। दूसरा example, she writes a letter, she भी क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए राइट में एस का प्रयोग किया गया है और ऑब्जेक्ट इसमें क्या है, लेटर। वही फॉर्मेट आपका सेम ठीक करेक्ट वही फॉर्मेट आएगा, वही स्ट्रक्चर पर आपको ध्यान देना है। अब देखिए वी, वी क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट है, प्लूरल है, बहुवचन है, इसके साथ वर्ब में एस एस नहीं लगता। वी गो टू स्कूल, हम विद्यालय जाते हैं, हम सिंगुलर नहीं है, हम क्या है, प्लूरल है, यानी एक वचन नहीं है, बहुवचन है। तो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ present Indefinite के वर्ब में एस या एस नहीं लगता है। अगला देखिए एग्जाम्पल, राम ईट्स मैंगो, राम आम खाता है, यानी राम सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पर वर्ब में एस का प्रयोग किया गया है। तो राम क्या है, देखिए सब्जेक्ट क्या है, राम, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म क्या है, इट, और राम सिंगुलर है इसलिए हमने एस यहाँ पर यूज किया है, और ऑब्जेक्ट क्या है, मैंगो। बस यही स्ट्रक्चर है। यू सिंग अ सॉन्ग, तुम गाना गाते हो। अब यहाँ पर यू भी प्लूरल सब्जेक्ट में आता है, इसलिए सिंग के साथ एस या ई एस का प्रयोग नहीं किया गया है। और अ सॉन्ग, सॉन्ग क्या है, ऑब्जेक्ट है। फिर उसी तरह से यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा आई के साथ, आई एक एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन मीन्स अपवाद है। आई सिंगुलर होते हुए भी इसके साथ वर्ब में एस या ई एस का प्रयोग नहीं किया जाता है, तो ये आप इसको एक्सेप्शन मानकर चलेंगे। ओके, अब देखिए इसका हम आते हैं निगेटिव सेंटेंस के बारे में। जो present Indefinite का जो निगेटिव सेंटेंस होता है उसका स्ट्रक्चर क्या होता है कि जब निगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो उसमें हेल्पिंग वर्ब डू या डज का प्रयोग होता है, डू या डज का प्रयोग होता है। यहां भी सिंपल सी बात है, यदि सेंटेंस का सब्जेक्ट यानी किसी भी वाक्य का कर्ता सिंगुलर में है तो उसके साथ हम डज का प्रयोग करते हैं। यदि किसी भी वाक्य का सब्जेक्ट प्लूरल में है तो उसके साथ हम डू का प्रयोग करते हैं। अब देखिए निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है subject plus do does not plus main verb first form plus object. अब देखिए यहाँ एग्जाम्पल, सब्जेक्ट है ही, ही क्या है, सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पर डज का प्रयोग किया गया है। अब यहाँ पर सेंटेंस क्या है, नॉट, तो नॉट आपने यहाँ रखा। मेन वर्ब फर्स्ट फॉर्म में होना चाहिए, प्ले क्या है, मेन वर्ब है, फर्स्ट फॉर्म है। इसके बाद क्या है, ऑब्जेक्ट, क्रिकेट क्या है, ऑब्जेक्ट है।
तो यही चीज़ समझना है कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आपको डज नॉट का प्रयोग करना है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ डू नॉट का प्रयोग करना है। बस इतनी ही सी बात जाननी है। अगला एग्जाम्पल देखिए, वी, वी क्या है? प्लूरल सब्जेक्ट है। We do not go to school, हम विद्यालय नहीं जाते हैं। अगला एग्जाम्पल है Ram does not eat mango, Ram आम नहीं खाता है। राम क्या है? सिंगुलर है, इसलिए इसके साथ डज नॉट का प्रयोग किया गया। अब देखिए यू, यू प्लूरल सब्जेक्ट में आता है। You do not sing a song, यहाँ पर यू के साथ डू नॉट का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर आपने देखा वी के साथ डू नॉट का प्रयोग किया गया, तो वी और यू के साथ डू नॉट, डू नॉट का प्रयोग किया गया है, क्योंकि ये दोनों जो प्रोनाउन हैं ये प्लूरल माने जाते हैं, इसलिए इनके साथ डू नॉट का प्रयोग किया गया। सिंगुलर सब्जेक्ट होगा, सिंगुलर सब्जेक्ट में जैसे ही, सी, इट या किसी व्यक्ति का नाम, तो जब सिंगुलर सब्जेक्ट में रहेगा तो उसके साथ आप डज नॉट का प्रयोग करिएगा निगेटिव सेंटेंस में, प्लूरल सब्जेक्ट रहेगा तो उसके साथ डू नॉट का प्रयोग करिएगा। ओके, अब आते हैं इसका इंट्रोगेटिव सेंटेंस में। तो जैसा कि मैंने अभी जस्ट आपको पहले बताया कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के होते हैं। एक interrogative sentence yes no type होते हैं जो किसी हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं, do, does, is, are, am, was, were, has, have, इनसे शुरू होते हैं। तो इस टाइप के जो सेंटेंस शुरू होते हैं उसे हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस तो कहते हैं, लेकिन इंट्रोगेटिव सेंटेंस में ये यस नो टाइप इंट्रोगेटिव होते हैं। और दूसरा इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्वेश्चन वर्ड से शुरू होते हैं। जैसे क्वेश्चन वर्ड में क्या आता है उसको हम दूसरी शब्द में डब्ल्यू एच क्वेश्चन भी कह सकते हैं। जैसे when, why, what, how, where, who, ये सब जो वर्ड होते हैं ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन कहलाते हैं, यानी कि इसको आप क्वेश्चन वर्ड भी कह सकते हैं। अब आते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ये आपको ध्यान देना है। अब देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर है डू डज, ये सब्जेक्ट के हिसाब से कहाँ हमें डू रखना है, कहाँ हमें डज रखना है। यदि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो पहले डज को रखेंगे, यदि प्लूरल सब्जेक्ट है तो हम पहले डू को रखेंगे। तो डू डज अपने सब्जेक्ट के हिसाब से रखना है, डू डज प्लस सब्जेक्ट। अब जैसा सब्जेक्ट रहेगा, यहाँ सब्जेक्ट मान लीजिए प्लूरल है तो डू पहले आएगा, यदि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो यहाँ डज आएगा।
इसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद क्या आता है? ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के बाद क्या करते हैं? क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। क्वेश्चन मार्क ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस में बिल्कुल नहीं भूलना है आपको। अब देखिए example, does he play cricket. अब देखिए ही यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए डज का प्रयोग पहले किया गया है। डज ही प्ले क्रिकेट, क्या वह क्रिकेट खेलता है? क्वेश्चन मार्क भी लगा है। अब इसमें डज देखिए आ गया, सब्जेक्ट क्या है? ही, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी मेन वर्ब क्या है? प्ले, और ऑब्जेक्ट क्या है? क्रिकेट। क्लियर? ओके। अब देखिए डज राम ईट मैंगो, यहां पर डज का प्रयोग क्यों किया गया है? क्योंकि राम सिंगुलर सब्जेक्ट है। ओके, अब स्ट्रक्चर से देखिए, पहले डज आया, राम इसलिए डज आया क्योंकि राम सिंगुलर सब्जेक्ट था। फिर सब्जेक्ट क्या है? राम, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म क्या है? ईट, और ऑब्जेक्ट क्या है? मैंगो। बस आपको इसी स्ट्रक्चर को ध्यान से समझ लेना है। जो इतने लंबे चौड़े रूल लिखवाए जाते हैं इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। ओके, अगला एग्जाम्पल देखिए। अब यहाँ सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट क्या है? यू। यू के हिसाब से, यू के अनुसार क्या होना चाहिए? डू। तो डू हमने पहले लिखा, do you write a letter. देखिए do you subject है, राइट वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, अ लेटर क्या है? ऑब्जेक्ट है। अगला एग्जाम्पल, do they, दे क्या है? प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए पहले डू आएगा। डू दे प्ले हॉकी, क्या वे हॉकी खेलते हैं? ओके, अब आते हैं अगला डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन पर, यानी कि इसको हम क्वेश्चन वर्ड कहते हैं। सेम ऐसे ऐसे ही उसका फॉर्मेट होता है, बस अंतर क्या है कि सेंटेंस के बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे, क्या आता है, इसलिए हम उसको पहले लिखते हैं। देखिए W H question, W H question का स्ट्रक्चर जो होता है, क्वेश्चन वर्ड क्यू डब्ल्यू मैंने लिखा है, यानी कि question word plus do does plus subject. यदि सेंटेंस में निगेटिव भी है, नॉट भी है, तो सब्जेक्ट के बाद हम नॉट का प्रयोग करते हैं, प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। बस यही स्ट्रक्चर आपको ध्यान में रखना है। देखिए क्वेश्चन वर्ड, मैंने बताया ना कि क्वेश्चन वर्ड में क्या क्या आते हैं, what, where, when, why, how वगैरह। तो ये सब क्वेश्चन वर्ड हैं। देखिए question word plus do does, why, why क्या है? क्वेश्चन वर्ड है।
अब यहाँ डू या डज को हम यहाँ के सब्जेक्ट के हिसाब से रखेंगे। अभी देखिए यहाँ पर ही सब्जेक्ट है तो ही के अनुसार क्या होगा, डज होगा। इसके बाद मान लीजिए सेंटेंस में नॉट है तो सब्जेक्ट के बाद इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हमेशा नॉट का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद करते हैं। प्ले क्रिकेट, अब देखिए अब आपको फिर से मैं समझाता हूं, why does he not play cricket, वह क्रिकेट क्यों नहीं खेलता है। तो सेंटेंस के देखिए बीच में क्यों शब्द आ रहा है और क्यों क्या है, क्वेश्चन वर्ड है। तो जब उस सेंटेंस के बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे, क्या, ये सब जब आएंगे तो इसको ट्रांसलेट करते समय हम सबसे पहले लिखते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है। देखिए क्वेश्चन वर्ड वाई, सब्जेक्ट ही है, उसके हिसाब से डज का प्रयोग किया गया है। Why does he not play cricket, वह क्रिकेट क्यों नहीं खेलता है। अगला एग्जाम्पल देखिए, क्वेश्चन वर्ड तो हाउ क्वेश्चन वर्ड हो गया, डू हेल्पिंग वर्ब है तो डू आ गया, इसके बाद में यहाँ सब्जेक्ट है तो यू सब्जेक्ट हो गया। इसमें देखिए सेंटेंस में मान लीजिए सेंटेंस में निगेट नॉट नहीं है तो हम नॉट का प्रयोग नहीं करेंगे। यदि नॉट रहता है, सेंटेंस निगेटिव में होता है, तब हम सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाएंगे। यदि सेंटेंस में नॉट नहीं है तो नॉट का प्रयोग नहीं करेंगे। हाउ डू यू, अब देखिए राइट, राइट क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है और ऑब्जेक्ट क्या है, लेटर है। बस इतनी ही सी बात जाननी है आपको। तो ये क्या हो गया, how do you write a letter, तुम पत्र कैसे लिखते हो। तो बस यही चीज समझना है कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, इसको थोड़ा सा बहुत ध्यान से समझिएगा कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस में दो टाइप के यानी टू टाइप्स इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं। एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस किसी हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं जिनको हम यस नो क्वेश्चन कहते हैं, और दूसरा जो इंट्रोगेटिव जो प्रकार होता है वो क्वेश्चन वर्ड से शुरू होता है। बस इतनी ही सी बात है। लेकिन आप देखिए इस इंट्रोगेटिव सेंटेंस में और इस इंट्रोगेटिव सेंटेंस में बस अंतर क्या है कि क्वेश्चन वर्ड आ गया है और क्वेश्चन वर्ड को सबसे पहले प्रयोग किया गया है। ऊपर का एग्जाम्पल देखिए, क्या वह क्रिकेट खेलता है, डज ही प्ले क्रिकेट। और मान लीजिए यहां रहता कि क्या वह क्रिकेट नहीं खेलता है, तो क्या करते, डज ही नॉट, यानी ही सब्जेक्ट के बाद नॉट का प्रयोग करते, does he not play cricket. अब मान लीजिए इसमें आ गया क्वेश्चन वर्ड, तो देखिए क्वेश्चन वर्ड को सबसे पहले लिख दिया गया, बाकी सब वही है। डज तो डज, ही ही, अब यहाँ पर क्या है कि नॉट था, इसलिए सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा दिया गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है, प्ले तो प्ले, क्रिकेट क्रिकेट, सेम वही चीज है। बस यही ध्यान रखिएगा कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस में यदि नॉट का प्रयोग करना है तो उसको सब्जेक्ट के बाद नॉट का प्रयोग करेंगे, और क्वेश्चन वर्ड को जो वाक्य के बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे, क्या आते हैं, इनको सबसे पहले लिखना है। तो बस यही है आपका present Indefinite. एक बार में समझ नहीं आता है, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, आपके पास हमेशा उपलब्ध है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको इस स्ट्रक्चर के माध्यम से समझ में आया होगा, और यदि समझ में आया होगा तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना। जो अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किए होंगे काइंडली आप सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों में शेयर भी करना, ओके। और मैं जो कल वीडियो डालूंगा ठीक क्रम से डालूंगा, कल का जो वीडियो होगा वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ओके। तो ठीक है, तब तक के लिए मैं आपको यही कहूँगा कि आप वीडियो को बार-बार देखते रहें। आप जितना इसको देखेंगे, एक बार में समझ नहीं आता है, दो बार में नहीं आता है, लेकिन मेरा विश्वास है कि आप ध्यान से देखेंगे तो आपके लिए एक ही बार काफ़ी है समझने के लिए, ओके। तो चलिए इसी शुभकामना के साथ फिर हम लोग कल मिलेंगे, ओके। जय हिंद।